दोस्तो सब्सक्राइब करिए हमारे टेक्निकल एक्सपर्ट बाबा चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए सबसे पहले न्यू अपडेट विडियो देखने के लिए हेलो दोस्तो कैसो आप लोग आई होग कि आप लोग सभी अच्छोंगे दोस्तो आप लोग को यह चीछ तो दिखी रहा होगा हमारे फोन में चुटा सा बेवी है जो की बहुत ही क्यूट टाइप का है और यह अभी जो है वो सो रहा है यहां पर इसकी और भी बहुत सारे मतलब की क्यूट क्यूट सी आवाज निकालते हैं यहां पर देखे जैसे कि ह अब अब आपको सुनाएगी है अहां पर देखी इस पर हम टच करेंगे रहां यहन्युक्तो नहीं के साथ जाएगी तो बहुत कम्याल का यह देकि अपकर है हूं बहुत इंट्रेस्टिंग है इसमें कुछ नहीं करना मैं आपको बता दिता हूं कि सेटिंग कैसे करना है कि आप अपने फोन में तुरंद कर लें और इस चिछ को अपने फोन में जरून कीजिएगा मुझे बहुत ही इंट्रेश्टिन लगा प्रस्नली अब मैं इस एप्लिकेशन को यूज कर रहा हूं दो सो दोस्तों अगर आप इस क्यूटी पाई को अपने फोन में सेट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको करना क्या होगा इस वीडियो को सबसे पहले कर देना होगा लाइक और आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा इसके बगल में घंटे काई कहना जागा तो आपको इसे दबाकर यहां से और कर लेना होगा दोस्तों और साथ ही यहां पर आपको एक कॉमेंट करना होगा जैसे की ना इस ओसम या फिर यहां पर पर नाम लिख दिना होगा ताकि मैं जान सक्थों कि आप हमारा वीडियो देखते हैं मैं आपका नाम पढ़ सकूँ तो जलते हम जानते हैं वो इस application के बारे में तो यहां पर यह वो application है जिसका नाम है Flupy Choo, तो चलिए हम इसे open कर लेते हैं और इस application का link मैंने वीडियो का description में दे दिया है, वहां से आप बहुत ही आसान तरिके से अपने phone में इस application को install कर सकते हैं, open करने के बाद यहां पर आपके सामने दो options आ जाते हैं, set wallpaper और settings का, तो settings में जाकर आप इस cutie pie को पुरी तरह से customize कर सकते हैं, इसे topi पहना सकते हैं, अलग-अलग इसे चस्मा पहना सकते हैं, और भी इसे कपड़ा भी पहना सकते हैं, उसके बाद यहां पर state wallpaper पर tap करेंगे, तो यहां पर आप देख रहे हैं, यह जो है वो चस्मा पहन लिया और यहां पर तोपी अलग पहन लिया, इसके बाद यहां पर state wallpaper पर करकर आपको state कर लेना है अपने wallpaper पर तो अगर आपको यह application अच्छा लगा तो इस application का लिंक मैंने विदो का description में देही दिया है, तो वहां से application को install कीजिए और enjoy कर यह इस application को,